भोजपुरी का वह सुपरस्टार जिसने भोजपुरी फिल्मों को जीवन दान दिया, भोजपुरी के गानों को, एल्बम्स को एक नई पहचान दिलाई, उसे भोजपुरी का पहला सुपरस्टार कहा जाता है। लेकिन उसके संघर्ष के दिन ऐसे थे कि उसे प्लेटफॉर्म पर सोना पड़ता था। दिल्ली में उसे अपनी रोजी रोटी के लिए काफ़ी मशक्कत करना पड़ता था। वह रात कहाँ काटे इसका भी कोई ठिकाना नहीं था। गाने के लिए स्ट्रगल करने के दौरान वह अपनी रोजी रोटी के लिए आश्रम में दूसरों के लिए रोटियां बनाया करता था। चार किलोमीटर पैदल चलकर स्कूल में काम करने जाता था और वह शख्स आगे चलकर भोजपुरी का पहला सुपरस्टार बन गया। उसके बारे में कहा जाता है कि उसने भोजपुरी फिल्मों को दोबारा जीवन दान दिया, भोजपुरी संगीत को कमर्शियल लेवल पर एक अलग पहचान दिलाई। वहीं वह सिंगर था जिसके चलते भोजपुरी के गायक टी सीरीज जैसी बड़ी कंपनी तक पहुंच पाए। इसके बाद उसने राजनीति के तरफ रुख किया, वहां भी सफलता के झंडे गाड़े। वह विश्व की सबसे बड़ी पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष बन गया, वह सांसद बना और इसके बाद भोजपुरी कलाकारियों के लिए भी राजनीति का जैसे रास्ता खुल गया। उसके बाद दो और भोजपुरी सुपरस्टार सांसद बन गए। अपने पूरे जीवन में हर क्षेत्र में सफलता की नई लकीर खींचने वाले, नई लाइन की शुरुआत करने वाले उस सुपरस्टार शख्स का नाम है Manoj Tiwari. Bhojpuri star singer, actor और बीजेपी के वर्तमान सांसद मनोज तिवारी तीसरी बार पिता बने हैं। मनोज तिवारी ने पत्नी सुरभि के साथ एक फोटो शेयर करके जानकारी दी कि वो तीसरी बार पिता बने हैं। उनकी वाइफ सुरभि ने एक बेटी को जन्म दिया है। जहां मनोज की ये तीसरी बेटी है, वहीं सुरभि की यह दूसरी बेटी है। और इसके बाद से मनोज तिवारी को लेकर सोशल मीडिया और मीडिया में चर्चा शुरू हो गया। तो आज हम वीडियो में बताएंगे कि कैमूर के अतरवलिया का मनोज सुपरस्टार मनोज तिवारी मृदुल कैसे बन गया, इसके पीछे उसे क्या-क्या संघर्ष करना पड़ा था। पर उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। मनोज तिवारी ने अपने संघर्ष के दिनों के बारे में बात करते हुए एक इंटरव्यू में बताया था कि वह पहले बनारस के गंगा घाट पर गाना गाया करते थे, वहां संगीत से जुड़े लोगों के साथ रियाज करते थे, पर उनके साथ कुछ अच्छा नहीं हो पा रहा था। वह रोज घाट आते थे, गाते थे और वापस चले जाते थे। फिर एक दिन उनकी किस्मत में थोड़ा सा बदलाव आया, उनकी आवाज़ को किसी ने सुन लिया और उन्हें गंगा आरती के लिए पहली बार बुलाया गया। बनारस की गंगा आरती कितनी प्रसिद्ध है ये आप जानते होंगे। गंगा आरती को देखने के लिए हजारों की भीड़ होती है और जब मनोज गंगा आरती गाने लगे तो यहीं से उनको लोग पहचानने लगे और साल उन्नीस सौ पंचानवे तक उनका बनारस के आसपास के क्षेत्रों में थोड़ा नाम हो गया। वह इलाके के छोटे मोटे कार्यक्रमों में गाना गाने लगे थे। ये सब कुछ कुछ सालों तक चलता रहा, लेकिन मनोज तिवारी एक क्षेत्रीय कलाकार तक ही सीमित हो गए थे। लेकिन मनोज को सिंगिंग में असल स्टारडम तब मिला जब उनका एल्बम बगलवाली आया। इसमें उनका एक गाना था बगल वाली जान मारेली। ये गाना उस समय काफ़ी हिट हुआ था और कई सालों तक यह गाना एकदम कल आए गाने की तरह बजता रहा, क्योंकि उस समय भोजपुरी के बहुत ऐसे सीमित गाने थे जो रिलीज हो पाते थे। यह गाना यूपी बिहार में खूब बजा और अब तक बजता है। इस गाने ने उन्हें रातों रात भोजपुरी म्यूजिक इंडस्ट्री का एक नया स्टार बना दिया। इसी एल्बम में उनका एक और गाना था ये चंपा चमेली कली अलबेली, यह गाना भी काफ़ी वायरल हुआ था। यह उस समय हो रहा था जब भोजपुरी में केवल पारंपरिक लोकगीत ही आते थे। भोजपुरी गायकों को लेकर यह धारणा थी कि कोई एल्बम भी रिकॉर्ड कर सकता है, ऐसा हो नहीं सकता, कोई कमर्शियल एल्बम कैसे गा सकता है। मनोज तिवारी ने यह सब स्टीरियोटाइप तोड़ा, उन्होंने ये करके दिखाया।
वो भोजपुरी के पहले ऐसे गायक बने जिन्होंने कमर्शियल एल्बम रिकॉर्ड किए थे। उनके गाने पारंपरिक लोकगीत से अलग होते थे और नए ज़माने के नए म्यूजिक के हिसाब से होते थे। इसके बाद मनोज का गाना ऊपर वाली के चक्कर में लइका खूब पिटाइल व खूब वायरल हुआ। ये वो गाने हैं जिसने उनको रातें रात उनकी किस्मत को बदल दिया और स्टार बना दिया। वो भोजपुरी के पहले स्टार सिंगर बन गए। वह भोजपुरी के पहले ऐसे सिंगर बने जिसने टी सीरीज जैसी बॉलीवुड के सबसे बड़ी म्यूजिक कंपनी के लिए गाना गाया था। लेकिन इसके लिए उन्हें बहुत पापड़ बेलने पड़े थे। मनोज ने उस इंटरव्यू में बताया कि जब वो दिल्ली आए थे तो उन्हें रोजी रोटी के लिए काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी थी। दिल्ली आने के बाद वो लोधी रोड स्थित टी सीरीज की कंपनी में काम के लिए जाते थे। मनोज यहाँ करीब तीन सालों तक स्ट्रगल करते रहे थे। वो रोजी रोटी के लिए एक आश्रम में काम किया करते थे और यहाँ वो दूसरों के लिए रोटी बनाते थे। इतना ही नहीं, वो चार किलोमीटर तक पैदल चलकर स्कूल जाते थे। जब वो दिल्ली में आए थे तो शुरुआती दिनों में वो प्लेटफॉर्म पर सोए। काफ़ी मशक्क़त के बाद उन्हें टी सीरीज के मालिक गुलशन कुमार ने मौका दिया था और इसके बाद तो भोजपुरी के लिए टी सीरीज जैसी बड़ी कंपनी के दरवाजे खुल गए। मनोज तिवारी के सितारे उस समय और भी बुलंदियों पर चले गए जब उन्होंने अपनी पहली भोजपुरी फिल्म ससुरा बड़ा पैसा वाला में काम किया। फिल्म में उनके अपोजिट एक्ट्रेस रानी चटर्जी ने लीड रोल प्ले किया था। मनोज की ये फिल्म उस समय आई जब भोजपुरी इंडस्ट्री को डेड मान लिया गया था। फिल्में बननी बंद हो चुकी थी और मनोज की ये फिल्म आई और सिनेमाघरों में ब्लॉकबस्टर रही। करीब 30 लाख के बजट में बनी ये फिल्म 2003 में रिलीज की गई थी और इसने 10 करोड़ से भी ज़्यादा का अधिक का कलेक्शन किया था। ये फिल्म उस समय 50 हफ्तों तक सिनेमाघरों से नहीं उतरी थी और इस फिल्म से जुड़े सभी कलाकार रातों रात स्टार बन गए थे। इसके बाद मनोज ने दरोगा बाबू आई लव यू, धरती कहे पुकार के, गंगा पुत्र कब अबू गवनवा हमार जैसी कई फिल्मों में काम किया। फिर उन्होंने राजनीति का रुख किया और उसके बाद जो हुआ आप सब जानते हैं। बाकी आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी वीडियो पर कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।